नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे कि नोकिया की जो X2 मॉडल है कीपैड फ़ोन की, उसमें जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड रहता है उसको कैसे चेंज किया जाता है। Then let's start. तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हमें जाना होगा मोबाइल की सेटिंग्स में, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आना होगा सिक्योरिटी सेटिंग में। सिक्योरिटी सेटिंग को सिलेक्ट करके हमें फिर से नीचे की तरफ जो एक्सेस कोड्स हैं वहाँ पर आना है। एक्सेस कोड को सिलेक्ट करते ही आप सबसे ऊपर में देखोगे चेंज सिक्योरिटी कोड, उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करते ही आपको एक नोटिफिकेशन आएगी, उसको येस करना है। येस करने के बाद आपके जो डिफ़ॉल्ट कोड्स है, जो नोकिया की जो डिफ़ॉल्ट कोड्स है, उसको सबसे पहले यहाँ पर दबाना है। तो मैं यहाँ पर one two three four and five, ये जो नोकिया की डिफ़ॉल्ट कोड्स है इसको मैंने यहाँ पर दबा दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके करना है। ओके करते ही गाइज आपसे न्यू सिक्योरिटी कोड मांगा जाएगा, यानी कि आप जो न्यू सिक्योरिटी कोड देना चाहते हो वो आप यहाँ पर दबाओगे। न्यू सिक्योरिटी कोड देने के बाद गाइज आपको यहाँ पर ओके करना है। ओके करने के बाद आपको फिर से वही न्यू सिक्योरिटी कोड आपने जो चूज़ किया था उसको फिर से यहाँ पर दबाना है। दबाने के बाद गाइज आपको यहाँ पर फिर से एक बार ओके पे क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक करते ही आप गाइज देखोगे आपका जो सिक्योरिटी कोड पहले था वो चेंज हो चुका है। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.